हमारा टॉपिक चल रहा था वर्ल्ड हिस्ट्री का प्रथम विश्व युद्ध। उसके अंदर भी हम पेरिस पीस ट्रीटीज देख रहे थे, पेरिस शांति संधियां। इन शांति संधियों के अंदर हम वर्साई की संधि, सेंट जर्मेन की संधि करा चुके हैं। आज हम कराएंगे Trianon ki sandhi जो कि हंगरी के साथ हुई थी। इसमें क्या हुआ था कि इसमें दो गुट थे मेनली, एक था मित्र राष्ट्र और एक था धुरी राष्ट्र। धुरी राष्ट्र ये सभी राष्ट्र थे और मित्र राष्ट्र थे, मित्र राष्ट्र इनको अलाइड पावर भी कहा जाता है। मित्र राष्ट्र, मित्र राष्ट्र में थे ब्रिटेन, फ्रांस, रूस, इटली और यूएसए, ये प्रमुख देश थे। और इधर ये धुरी राष्ट्र थे, इनको धुरी राष्ट्र कहा जाता है, इन सभी को धुरी राष्ट्र। इनको एक्सिस पावर कहा जाता है और इनको अलाइन पावर, अलाइड पावर। तो ये थी प्रथम विश्व युद्ध के अंदर इन सभी देशों की हार हुई थी। ये सभी एक ही समूह में थे और इन सभी देशों की जीत हुई थी। तो ये जीते हुए देशों ने इन देशों के साथ संधियां की थी और हर्जाने के रूप में बहुत सारी बहुत सारी राशि इन पे थोप दी थी और बहुत सारे इनके जो भी औद्योगिक क्षेत्र थे, जो भी इनके पास जो भी चीज़ें थी, उन सभी को छीन लिया था। तो आज हम देखने वाले हैं Trianon ki sandhi जो कि हंगरी के साथ हुई थी। देख लेते हैं Trianon ki sandhi जो कि 4 जून 1920 को हुई थी। हंगरी को अलग करके एक स्वतंत्र गण, स्वतंत्र गणतंत्रात्मक राष्ट्र बना दिया गया था। पहले हंगरी और ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रिया और हंगरी एक ही देश थे, लेकिन इन संधियों के द्वारा हंगरी को ऑस्ट्रिया से, ऑस्ट्रिया से अलग कर दिया गया था ताकि ये ज़्यादा से ज़्यादा उससे भरपाई करा सकें। एक तो उन्होंने ऑस्ट्रिया से जो भी जो क्षतिपूर्ति थी वो ली थी, जो नुकसान था उसकी भरपाई कराई, और इसको अलग करके हंगरी से भी इन्होंने बहुत ज़्यादा क्षतिपूर्ति ली थी, मतलब नुकसान की भरपाई कराई थी, बहुत सारी धनराशि इन पर थोप दी थी। और क्या था, हंगरी के अनेक क्षेत्र, बहुत सारे क्षेत्र जो हंगरी के अंदर आते थे, रोमानिया, यूगोस्लाविया, चेकोस्लोवाकिया को दे दिए गए थे। जो बहुत सारे जो एरिया था इनका, इनको इन सभी देशों को बांट दिया गया था। जो तीन देश थे जो इसके आसपास आते थे हंगरी के, इन सभी देशों को, इसके बहुत सारे एरिया को इन सभी देशों को दे दिया गया था, जो कि इनका सपोर्ट था इनको। ये सभी देश इनको सपोर्ट कर रहे थे, तो इनको सपोर्ट कर रहे थे ये सभी देश, तो इनके बहुत सारे देश, बहुत सारे क्षेत्र इन सभी देशों को दे दिए गए थे, इनसे छीन के इनको प्रदान कर दिए गए थे कि आप इन पे अपना अधिकार जमा के कुछ भी कीजिए। आगे है, सैनिक संख्या कम करके पैंतीस हजार कर दी गई। मतलब इन्होंने सैनिकों पर बहुत ज़्यादा ध्यान दिया था। जो मित्र राष्ट्र थे इनकी सैनिक संख्या को बहुत ज़्यादा कमज़ोर कर देना चाहते थे, सैनिक शक्ति को तोड़ देना चाहते थे पूरी तरह से। देखा गया था कि बहुत सारे, ज़्यादातर सभी देशों में सैनिकों की जो संख्या थी बहुत ज़्यादा कम कर दी थी। अब आप कैसे भी अपना काम चलाइए, किस तरह से भी कुछ भी कीजिए, आप सैनिक ज़्यादा नहीं रख सकते थे। इसका एक रीज़न इन, इनके सामने निकल के आया कि जितना ज़्यादा सैनिक रखते तो हो सकता है इनको आगे चल के प्रॉब्लम कर दें। इसी वजह से इनको सैनिक रूप से बहुत ज़्यादा कमज़ोर कर दिया गया था इन धुरी राष्ट्रों को, मित्र राष्ट्रों के द्वारा, इन संधियों के द्वारा। आगे है, पैंतीस हजार कर दी गई थी। युद्ध के लिए दोषी ठहराया गया इन, इस इन सभी देशों को युद्ध के लिए बहुत ज़्यादा दोषी ठहराया गया कि तुम्हारी वजह से युद्ध हुआ है, तो क्षतिपूर्ति और इसका भरपाई जो भी पूर्ति करोगी तुम ही करोगे। इस तरह से इनको दोषी ठहराया गया। युद्ध के लिए पूरी तरह से इन्हीं को दोषी ठहराया गया और इन्होंने अपने आप को बोला कि हमारी कोई गलती नहीं है, तुम्हारी वजह से युद्ध शुरू हुआ और हमको इसमें शामिल होना पड़ा। देखिए जीतने के बाद लोग क्या-क्या करते हैं, देश क्या-क्या करते हैं। आगे, युद्ध क्षतिपूर्ति के रूप में भारी धनराशि का भुगतान करने के लिए विवश किया गया। इन सभी को बड़ी ही कठोरता से, इन सभी से युद्ध क्षतिपूर्ति के लिए विवश किया गया था कि आपको इतना धनराशि, इतने पाउंड, इतने डॉलर आपको देने ही पड़ेंगे। अब देखिए उस समय इनकी क्या हालत रही होगी। एक तो हारे हुए, ऊपर से इनका नुकसान भी हुआ, ऊपर से इनको नुकसान की भरपाई भी करनी थी, पूर्ति भी करनी थी। आगे, अलग-अलग करने, अलग करने का मकसद अलग-अलग धनराशि वसूलने और कमजोर करना था। इन देशों को, जो ऑस्ट्रिया और हंगरी थे, इन देशों को ये एक ही थे जिनको अलग कर दिया गया और ताकि इनसे अलग-अलग धनराशि वसूल कर सके। ये था इनका काम जो मित्र राष्ट्र थे। अब आप सोच सकते हैं ब्रिटेन ने भारत में कितने सालों तक शासन किया है और किस तरह से शासन किया है हम जानते हैं। तो इन देशों के साथ ये क्या कर सकते हैं ये भी सोचने वाली बात होगी। मतलब कुछ गलत ही करेंगे, अच्छा तो कर नहीं सकते। तो ये था हमारा Trianon ki sandhi जो कि हंगरी के साथ हुई थी। तो आगे हम देखेंगे न्यूली की संधि जो कि बल्गारिया के साथ हुई है। आगे मिलते हैं अगली क्लास में।